Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 7 सितंबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो की PDF फाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, उस लिंक पर भी क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे बनाए गए करेन्ट अफेयर्स वीडियो बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का करेन्ट अफेयर्स। बहुत महत्वपूर्ण पहला क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में बीएसएनएल का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो हाल ही में बीएसएनएल यानी भारत संचार निगम लिमिटेड का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, MC Mary Kom को। देखिए आपको बता दें कि राज्य संचालित दूरसंचार कंपनी भारत संचार निगम लिमिटेड ने भारतीय मुक्केबाज एमसी मैरी कॉम को दो वर्ष तक के लिए अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में पदभार दिया है। इसके अलावा आपको बता दें कि बीएसएनएल मैरी कॉम के साथ टेलीविज़न विज्ञापनों, प्रिंट विज्ञापनों और टैरिफ योजना को भी चलाएगा। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों, यहाँ पे बात बीएसएनएल की हो रही है तो बीएसएनएल से रिलेटेड आपको फैक्ट बता देते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बीएसएनएल का फुल फॉर्म क्या है? भारत संचार निगम लिमिटेड। बीएसएनएल की स्थापना हुई थी 1 अक्टूबर 2000 में। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और वर्तमान जो चेयरमैन और एमडी हैं बीएसएनएल के वो हैं अनुपम श्रीवास्तव जी। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। थोड़ा सा मैरी कॉम के बारे में जान लेते हैं। मैरी कॉम मणिपुर की हैं और ये 5 बार की विश्व मुक्केबाजी प्रतियोगिता जीतने वाली प्लेयर हैं। साथ ही लंदन ओलंपिक 2012 में इन्होंने कांस्य पदक जीता था। ठीक है, तो ये आप फैक्ट याद रखिएगा मैरी कॉम और बीएसएनएल के बारे में, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। और दोस्तों यहाँ पे कुछ आपको और ब्रांड एम्बेसडर मैं बता देता हूँ जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा। आपको बता दें दोस्तों कि इसके अलावा जो अक्षय कुमार हैं यूपी क्लीन मिशन के, ठीक है, यूपी क्लीन मिशन के जो ब्रांड एम्बेसडर वो अक्षय कुमार अभी हाल ही में बनाए गए हैं, तो ये आप याद रखिएगा। साथ ही साथ प्रियंका चोपड़ा को दोस्तों अभी हाल ही में इनको प्रियंका चोपड़ा को स्किल इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। किसको? प्रियंका चोपड़ा को। बात करें यहाँ पे अमिताभ बच्चन जी की, तो अमिताभ बच्चन जी जीएसटी के ब्रांड, ब्रांड एम्बेसडर है वर्तमान में। ठीक है, जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अमिताभ बच्चन। इसके अलावा कुछ बहुत महत्वपूर्ण आपको ब्रांड एम्बेसडर बता देता हूँ। अतुल्य भारत अभियान के वर्तमान ब्रांड एम्बेसडर हैं नरेंद्र मोदी जी और स्वच्छ रेलवे मिशन के वर्तमान ब्रांड एम्बेसडर हैं ये हैं बिंदेश्वरी पाठक, जो कि सुलभ इंटरनेशनल के फाउंडर हैं। ठीक है, तो स्वच्छ रेलवे मिशन के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? बिंदेश्वरी पाठक को। सिक्किम का ब्रांड एम्बेसडर भी हाल ही में बनाया गया है ए आर रहमान जी को। किसको? सिक्किम का नया ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया? ए आर रहमान को। उसके अलावा स्किल इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर आपको पता है प्रियंका चोपड़ा और यूनिसेफ की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? प्रियंका चोपड़ा।
दरवाज़ा बंद अभियान का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? अमिताभ बच्चन जी को। और उसके अलावा निर्मल भारत की ब्रांड एम्बेसडर हैं विद्या बालन। पेप्सिको के ब्रांड एम्बेसडर हैं पीवी सिंधु। इसके अलावा पंजाब नेशनल बैंक के जो ब्रांड एम्बेसडर है वो है विराट कोहली। ठीक है, पंजाब नेशनल बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? विराट कोहली। इसके अलावा अमेरिकन टूरिस्टर का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? ये भी है विराट कोहली। और दोस्तों इसके अलावा बता दें कि माँ अभियान का जो ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? ये बनाया गया माधुरी दीक्षित को। और वीवो जो कंपनी है उसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? आमिर खान। ठीक है, आपने एड्स में देखते होंगे वीवो कंपनी का जो प्रचार आता है तो आमिर खान है। इसके अलावा आपको बता दें कि डीडी किसान चैनल के ब्रांड एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन। ठीक है, और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? माधुरी दीक्षित। ठीक है, तो ये सारे ब्रांड एम्बेसडर आप नोट कर लीजिए और साथ में रिवीजन जरूर करिएगा। तो हाल ही में बीएसएनएल का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है एमसी मैरी कॉम को। दोस्तों यदि आप रेलवे Group D एग्जाम की तैयारी करें तो आपके लिए एक बहुत अच्छी बुक्स है, एल बुक पब्लिशर्स द्वारा तैयार की गई है, जो कि रिवीजन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। ये एग्जाम में काफ़ी कम समय बचा है तो इसके लिए आपको एल बुक पब्लिशर द्वारा एक बुक तैयार की गई है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। मात्र तीस रुपये की बुक है, ओनली थर्टी रुपीज़ की बुक है। उसमें सारा आपका जो तो रिवीजन की दृष्टि से सारे जो चीज़ें कवर हैं, science, current affairs, general awareness, mathematics, तो उस बुक को आप जरूर देख लीजिए। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डब्ल्यू एच ओ के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्रीय निदेशक के रूप में किसे पुनः चयनित किया गया है? तो दोस्तों डब्ल्यू एच ओ के दक्षिण पूर्व एशिया के क्षेत्रीय निदेशक के रूप में किसे पुनः चुना गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर पूनम सिंह को, यानी ऑप्शन बी राइट है। आपको बता दें कि डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह को सर्वसम्मति से फरवरी 2019 में पाँच वर्ष के लिए कार्यकाल के लिए क्षेत्रीय निदेशक के रूप में फिर से चुने जाने के बाद भारत ने दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में डब्ल्यू एच ओ प्रमुख का स्थान अपने पास रखा है। इसके अलावा बता दें चुनाव डब्ल्यू एच ओ दक्षिण पूर्व एशिया की मौजूदा क्षेत्रीय समिति की बैठक में हुए थे। इसके अलावा आपको बता दें कि जो डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह है, भारतीय नागरिक सेवा, विश्व बैंक और डब्ल्यू एच ओ में एक शानदार करियर के बाद डब्ल्यू एच ओ के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के क्षेत्रीय निदेशक के रूप में चुने जाने वाली पहली महिला हैं। ठीक है, तो ये फैक्ट आप याद रखिए। इसके अलावा आपको बता दें डब्ल्यू एच ओ के बारे में, डब्ल्यू एच ओ संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है जो अंतर्राष्ट्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य से संबंधित है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य से संबंधित है। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। कब? सेवेंथ अप्रैल 1948 में हुई थी। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन। इसका मुख्यालय कई बार एग्जाम में पूछा गया है, कई बार। तो डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, ये बिल्कुल आप याद रखिएगा। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें कि जो विश्व स्वास्थ्य संगठन, वर्तमान में विश्व स्वास्थ्य संगठन महानिदेशक कौन है? ये हैं टेड्रोस अधानोम। टेड्रोस अधानोम वर्तमान में डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक हैं। ठीक है दोस्तों, तो डब्ल्यू एच ओ के दक्षिण पूर्व एशियाई क्षेत्रीय निदेशक के रूप में किसे पुनः चयनित किया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर पूनम सिंह। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बात करें ताके हिको नाकाओ के बारे में, तो ताको हिको नाकाओ वर्तमान में जो है तो आपको बता दें कि ये एशियन विकास बैंक के, एशियाई डेवलपमेंट विकास बैंक के वर्तमान में ये कौन है? चेयरमैन है। ठीक है, ताके हिको नकाओ। आपको बता दें कि एशियाई विकास बैंक जो है, एशिया डेवलपमेंट बैंक, इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छाछठ में की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पे? मनीला में है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सौरभ चौधरी ने I S S F shooting विश्व चैंपियनशिप 2018 में कौन सा पदक जीता है इन्होंने? इसका राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन है गोल्ड मेडल इन्होंने जीता। ठीक है, आपको बता दें सौरभ चौधरी ने 6 सितंबर 2018 को दक्षिण कोरिया में I S S F shooting championship में 10 मीटर एयर पिस्टल शूटिंग में स्वर्ण पदक जीता है। कहाँ पे? दक्षिण कोरिया में, और ये 10 मीटर एयर पिस्टल शूटिंग में स्वर्ण पदक जीता है। इसके अलावा दोस्तों सौरभ चौधरी ने एशियाई खेलों में 2018 में शूटिंग में गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, इसके अलावा अर्जुन सिंह चीमा ने उसी आयोजन में कांस्य पदक जीता, जबकि कोरिया के होजिन लिम ने रजत पदक जीता है। ठीक है, तो सौरभ चौधरी ने I S S F shooting विश्व चैंपियनशिप 2018 में कौन सा पदक जीता? इसका राइट आंसर है ऑप्शन है गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, चलिए इसके अलावा दोस्तों आपको एशियाई एशियन गेम्स के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं, जो अभी हाल ही में आयोजित हुए हैं, जो कि इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पोलेमबैक शहरों में हुए हैं। तो आपको बता दें कि भारत जो है तो 69 मेडल के साथ पदक तालिका में आठवें स्थान पर था, पहले नंबर पर था चाइना। ठीक है, और ये 18 अगस्त से 2 सितंबर के बीच आयोजित हुए। इसका जो शुभंकर था वो था भिन्न भिन्न काका और अतुंग। ठीक है, तो ये भी एशियन गेम्स से रिलेटेड आपको फैक्ट याद रखना है। अठारहवें एशियाई खेल था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत और बुल्गारिया ने कितने समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत और बुल्गारिया ने दोस्तों कितने समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच, यानी ऑप्शन ए राइट है। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी और उनके समकक्ष रुमेन रादेव के बीच सोफिया विश्वविद्यालय में प्रतिनिधिमंडल स्तरीय वार्ता के बाद भारत और बुल्गारिया ने निवेश, पर्यटन, नागरिक परमाणु सहयोग, विज्ञान और प्रौद्योगिकी सहयोग में और हिंदी अध्यक्ष की स्थापना पर पाँच समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, ये किसके समकक्ष? रुमेन रादेव के बीच। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें कि राष्ट्रपति ने मेक इन इंडिया कार्यक्रम के तहत रक्षा और आईटी क्षेत्रों में बुल्गारिया को प्रमुख भागीदार बनाने के लिए आमंत्रित भी किया है और वैज्ञानिक सहयोग बढ़ाने के लिए सहयोग का एक कार्यक्रम भी हस्ताक्षरित किया गया है। और बात करें यहाँ पे बुल्गारिया की, तो राजधानी है सोफिया और मुद्रा है बल्गारियन लेओ। तो भारत और बुल्गारिया ने कितने समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ये किए हैं पाँच समझौते पर। और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और उनके समकक्ष जो है रमेन रुमेन रादेव के बीच। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट ने किस धारा को समाप्त करते हुए कहा कि समलैंगिकता एक अपराध नहीं है? इसका राइट आंसर है धारा 377, धारा 377। ठीक है, आपको बता दें सर्वोच्च न्यायालय ने भारतीय दंड संहिता यानी आईपीसी की धारा 377 को समाप्त कर दिया है।
इसके अलावा अठारह सौ बासठ के इस कानून से समलैंगिकता को अपराध घोषित कर दिया था और दिल्ली हाई कोर्ट ने 2009 में समलैंगिकता को कानूनी घोषित कर दिया था, लेकिन 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला रद्द कर दिया था। और धारा 377 के अनुसार अनुवांशिक यौन कृत्यों को भी अप्राकृतिक माना जाता है और यह दंडनीय है। अब इसके अलावा आपको बता दें समलैंगिकता को आपराधिक घोषित करने वाला धारा तीन सौ सत्तर अठारह सौ बानवे कानून है क्या ये? तो अठारह सौ बासठ में लागू भारतीय दंड संहिता यानी आईपीसी की धारा 377 के अनुसार जो भी स्वेच्छा से किसी पुरुष या महिला या पशु के साथ प्रकृति के खिलाफ शारीरिक संभोग करता है तो उसे दंडित किया जाएगा। और इस धारा के तहत वयस्कों के सहमति यौन कृत्यों को अप्राकृतिक भी माना जाता है और वे दंडनीय होते हैं। ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट ने किस धारा को समाप्त करते हुए कहा कि समलैंगिकता एक अपराध नहीं है? राइट आंसर है धारा 377। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में भगवती कुमार शर्मा का निधन हो गया है, वो किस क्षेत्र से संबंधित थे? इसका राइट आंसर है वो लेखक और पत्रकार दोनों थे। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि गुजराती लेखक, प्रसिद्ध गुजराती भाषा के लेखक और कवि भगवती कुमार शर्मा का सूरत में चौरासी वर्ष के निधन हो गया। और उनके कुछ प्रसिद्ध गुजराती उपन्यासों में आरती अने अंगारा, मन नहीं माने, रिक्ता, वक्तव्याध्याय और समय द्वीप और ऊर्ध्वमूल शामिल हैं। ठीक है, इसके अलावा शर्मा ने उपन्यास, लघु कथाएँ, कविता, निबंध और आलोचना लिखी है। उन्नीस सौ चौरासी में रंजीतरम स्वर्ण चंद्रिका और उन्होंने अपने उपन्यास के लिए उन्नीस सौ अंठानवे में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। ठीक है, और साहित्य अकादमी पुरस्कार किसके लिए मिला था? अरस्योर से लोक के लिए। ठीक है, तो हाल ही में भगवती कुमार शर्मा का निधन हो गया, किससे संबंधित थे? लेखक और पत्रकार दोनों थे। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा सुप्रीम कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश कौन होंगे, तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन बी रंजन गोगोई। सभी लोगों ने राइट आंसर दिया था और डीप में लिखा था, डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। आज का क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय महिला उद्यमी शिखर सम्मेलन दो अठारह का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शन आपके सामने देख रहे हैं, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा, साथ ही साथ डिटेल में लिखिएगा जैसे मैं आपको मैं बताता हूँ हर वीडियो में। यदि आपने कल की वीडियो देखी जस्ट यहाँ पे प्ले होगी देख लीजिए। साथ ही साथ रेलवे से रिलेटेड एक वीडियो बनाया हूँ जनरल साइंस का, तो यहाँ पे प्ले होगी जरूर देख लीजिएगा। रेलवे एग्जाम की तैयारी करें, ग्रुप डी एग्जाम की, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसमें। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा, साथ ही शेयर करिए अपने दोस्तों से सभी स्टडी ग्रुप में, ताकि सभी की मदद हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।